So hello everyone, thumbnail and description देख के आप समझ गए होंगे कि इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर देखेंगे। आप अपने philips के कोई भी प्रोडक्ट को उसके extendedwarranty के लिए या फिर उसके ऑथेंटिकेशन के लिए कैसे चेक कर सकते हो philips के ओरिजिनल वेबसाइट पे। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डायरेक्टली आपको एक वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है। टाइम वेस्ट मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। दो तीन मिनट का वीडियो बनना है शॉर्ट सा, आपको आराम से सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। एक वेब ब्राउज़र की आपको ज़रूरत होगी ये, एंड आप यहाँ पे ईजिली टाइप कर सकते हो। कुछ नहीं लिखना है आपको, सीधे ही लिखना है Philips Product रजिस्ट्रेशन। इतना आप लिखोगे एंड आप रेडी टू गो हो। प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन, ये आपको philips की वेबसाइट दिखेगी गूगल सर्च पे। फर्स्ट जो रिज़ल्ट है प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन का, आप यहाँ पे क्लिक करोगे। जैसे क्लिक करोगे ये आपसे पूछेगा you want to log in, already have an account, तो लॉग इन कर लीजिए, अगर नहीं है तो क्रिएट कर लीजिए। तो हमारा एक अकाउंट ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है philips का, हम कोशिश करते हैं उस पर लॉगिन करने की। अगेन यहाँ पे तीन ऑप्शंस हैं आपको, आप अपने एप्पल के लॉगिन आईडी से भी लॉगिन कर सकते हैं, फेसबुक से भी कर सकते हैं एंड गूगल के भी लॉगिन आईडी से कर सकते हो। तो हमारे पास जो फेसबुक है हमारा, उससे हम लॉगिन कर लेंगे एक बार। ये पेज रीडायरेक्ट हो रहा है। Now this page will open. आप देख सकते हो ये पेज हमारा लॉगिन हो चुका है एंड हमारी प्रोफाइल राइट हैंड साइड में आपको ये दिख रही होगी नाइन्टी परसेंट कंप्लीट है एंड लेफ्ट हैंड साइड में पुराने हमारे जो प्रोडक्ट थे वो रजिस्टर्ड है। तो आप देख सकते हो ये एक ट्रिमर ही था पहले जो एक्सपायर हो चुका पाँच दस दो हज़ार उन्नीस को इसकी warranty एक्सपायर हो गई। तो अगेन हमने एक ट्रिमर पे वीडियो बनाई है अनबॉक्सिंग की, जो कि ट्रिमर था हमारा B T three one zero one. आप आई बटन पे ज़रूर चेक कीजिए उस लिंक को। आज हम उसी ट्रिमर को रजिस्टर करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि कैसे रजिस्टर होता है। तो अगेन न्यू प्रोडक्ट रजिस्टर करने के लिए आपको यहाँ प्लस पे क्लिक करना होगा एंड ये एक लिस्ट आ जाएगा सर्च बॉक्स, जहाँ पे आप अपने प्रोडक्ट के जो मॉडल नंबर है उसको लिख सकते हो। तो हम लिखते हैं B T three one zero one. ये आपको दिख रहा है दो ऑप्शंस दिख रहा है, B T three one zero one slash twenty five and B T three one zero one slash fifteen. तो अभी मैं शायद थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि ये ट्वेंटी फाइव है या फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन करके पहले एक बार देखते हैं। एंड हाँ, ये वाइट कलर का ही था ये जो हमारा था ट्रिमर, तो ये यहाँ पे सर्च रिजल्ट्स में शो कर रहा है। अगेन आपके पास अगर कोई कमेंट्स हैं तो ज़रूर लिखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे आपको सारे कमेंट्स के ऑप्शन मिल जाते हैं एंड डिस्क्रिप्शन भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो इस पर एक बार फिर से क्लिक कर लेते हैं।
ये आपको पूछ रहा है डेट ऑफ परचेज क्या था आपका, डे डेट एंड ये हमारा ईयर एंड 36 मंथ्स की warranty अनलॉक हो सकती है इससे। तो एक बार हम वापस से अपने ऑर्डर पे चले जाएंगे एंड देन चेक करेंगे कि हमारा डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन क्या था, फिर से इसको कंटिन्यू करेंगे। एंड यहाँ पे रिसिप्ट की, अ, सेव करने के भी ऑप्शनल दिए गए हैं। तो ठीक है, चलिए यहाँ पे एक सीरियल नंबर भी आपको एंटर करना होगा। सीरियल नंबर कैसे खोजेंगे, ये देखिए example 1234 is the serial number. तो पहले हम सीरियल नंबर ही खोज लेते हैं हमारा। अ, ट्रिमर के बैक साइड में आप खोजिएगा सीरियल नंबर मिलेगा आपको, I guess 2124 is the serial number. Okay, date of purchase था, मैं एक बार चेक करके वापस से सारी डिटेल्स फिल करके आप पे आता हूँ। तो अभी हमने डेट ऑफ परचेज फिल कर दिया है एंड प्रोबेबल सीरियल नंबर जो मैंने सोचा यही हो सकता है, पीछे लिखा हुआ था, एक बार कोशिश करते हैं रजिस्टर करने की। ओके, वोला, so thank you for registering your product. देखिए हमारा प्रोडक्ट यहाँ रजिस्टर हो गया है। Enjoy your additional benefits of 36 months of warranty. 36 महीने की warranty हमारी हो गई। आप देख सकते हो कॉन्ट्रैक्ट नंबर भी यहाँ पे आ गया है and warranty expires on 8/8/2024, 2024 में एक्सपायर होगा। अभी चला 2021, 22, 23, 24, 3 महीने की warranty हो गई। अब हम आपको दिखा भी देते हैं यहाँ पे व्यू ऑल रजिस्टर्ड प्रोडक्ट्स पे क्लिक करिएगा आप तो आपको ये दिख रहा होगा दोनों ट्रिमर हमारे रजिस्टर्ड दिख रहे हैं। एक ये था बियर्ड ट्रिमर सीरीज़ 3000, ये बहुत पहले मैंने इसे परचेज़ किया था, इसकी warranty भी 2019 में एक्सपायर होगी। एंड ये है एक बियर्ड ट्रिमर सीरीज़ 3000 जो कि अभी मैंने परचेज़ किया था 8 अगस्त को एंड इसकी warranty जो है अब एक्सपायर हो रही है 8/8/2024 को। तो ये एक शॉर्ट वीडियो था कि आप कैसे अपने प्रोडक्ट को, ना सिर्फ ट्रिमर बाकी और भी philips के कोई भी प्रोडक्ट को रजिस्टर कर सकते हो philips के एकदम से ऑफिशियल वेबसाइट पे एंड warranty को एक्सटेंड कर सकते हो अगर आपके पास ऐसा ऑफर है तो। हमारे ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ subscribe कर दीजिएगा चैनल को, that would be very supportive for us. And comment section में ज़रूर लिखिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी दूसरे वीडियो में।